नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, भारतीय नौसेना की ताकत, उसकी शक्ति को कई गुना बढ़ाने के लिए नौसेना में शामिल किया गया है दुश्मनों का अकाल mormugao. क्या है इसकी विशेषताएं, क्यों, कै-, कैसे ये पिछले जो destroyers हैं उससे अलग होगा, क्या विशेषताएं होंगी, इन सब चीज़ों के बारे में आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं। पहले न्यूज़ देख लेते हैं। तो ये सेकंड है of the project 15B। Project 15B क्या है आगे डिस्कस करने वाली हूँ मैं आपके साथ, of stealth guided missile destroyer. Stealth guided मतलब इसमें वो क्षमता है कि ये दुश्मन के रडार की, मतलब दुश्मन की पकड़ में नहीं आएगा। इसमें वो hiding, hiding as in literally can not hide, but ये बच सकता है, ठीक है। ये इसके अंदर शक्ति है। गाइडेड missile destroyer है जिसको बनाया गया है by Mazagon Dock Shipbuilders Limited MDSL। INS Mormugao जिसको Pennant D67, इसको कमीशन किया गया indian navy में Sunday को, यानी कल ही इसकी कमीशनिंग हुई है। जो ship है इसका नाम रखा गया है Goa के एक इंपॉर्टेंट पोर्ट के नाम पर। इसको कमीशन किया गया है before the Goa Liberation Day celebrations. Now Goa का लिबरेशन डे कब है? आज है, तो इसको कल कमीशन कर दिया गया है, ठीक है। प्रोजेक्ट 15B देख लेते हैं जल्दी से। सो, पिछले एक दशक से indian navy ने कमीशन किए हैं 3 guided missile destroyers of the Kolkata class, ठीक, जिसमें कौन-कौन से हैं? INS Kolkata, INS Kochi, INS Chennai, ठीक है। Under the project code name 15A, 15A में किए गए हैं, 15B नहीं बात कर रहे हैं, 15A में किए गए हैं। और ये जो शिप्स हैं, तीनों की तीनों शिप्स, ये दिल्ली क्लास ऑफ शिप से बहुत बेहतर हैं। दिल्ली क्लास ऑफ शिप्स कौन से हैं? INS Delhi, INS Mysore and INS Mumbai. अब ship क्लास क्या होती है मैम? देखिए, ship क्लास का मतलब होता है ग्रुप ऑफ वेसल्स जो कि काफ़ी सिमिलर होते हैं टनेज के मामले में, यूसेज के मामले में, उनकी क्षमताओं के मामले में, वेपनरी के मामले में। तो एक तरह से कह सकते हैं कि they are of the same series, एक तरह के होते हैं, ठीक है। तो दिल्ली क्लास पहले था, उसके बाद आया कलकत्ता क्लास। ये 15A के अंडर थे जिनको कमीशन किया गया। All these ships were built by MDSL, जो कि देश का मोस्ट इंपॉर्टेंट डिफेंस PSU है। ना अगर 15B की हम बात करें तो उसके बाद एक कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ 4 गाइडेड missile destroyers का, जो कि ज़्यादा एडवांस होंगे कलकत्ता क्लास से भी, कोलकाता क्लास से भी, और ये साइन किया गया था इक्कीस दो, दो हज़ार ग्यारह जनवरी में। इसको प्रोजेक्ट 15B कहा गया, मतलब कोलकाता क्लास, दिल्ली से कोलकाता क्लास, दिल्ली क्लास से बेहतर आए कोलकाता क्लास। उसके बाद एक और कॉन्ट्रैक्ट आया, कोलकाता क्लास वाज 15A, उसके बाद 15B में 4 और missile, guided missile destroyers के लिए कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया प्रोजेक्ट 15B के नाम से, जिसका लीड शिप है INS Visakhapatnam D66 Pennant. इसको कमीशन किया गया था नेवी में इन नवंबर 2021। ठीक है, नाउ इसका जो डिजाइन है इसको डिजाइन किया गया है वॉरशिप डिजाइन ब्यूरो के द्वारा। indian navy का इन हाउस वॉरशिप डिजाइन बॉडी है ये, और इसको बिल्ड किया गया है बाय MDSL इन मुंबई। जो चार शिप्स हैं ऑफ दिस कैटेगरी और प्रोजेक्ट 15B, इनको नाम दिया गया चार मेजर सिटीज के नाम पर around the country, which is Visakhapatnam, this is the first one, Mormugao second जो अभी कमीशन हुआ, तीसरा इम्फाल और चौथा सूरत। और शिप क्लास अगेन ये कैसे आइडेंटिफाई की जाती है शिप की क्लास, उसकी जो लीड शिप है उसके नाम पर। तो यहाँ पर क्या होगा, INS Visakhapatnam will be the lead ship, जो पहली शिप है, ठीक है, जिसको कमीशन किया गया है। क्या इसकी स्पेसिफिकेशंस होंगी, क्या इसकी खूबियां हैं, इन सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं। बट बिफोर मूविंग फॉरवर्ड आप मुझे फॉलो कर सकते हैं दोनों टेलीग्राम चैनल्स पर दोस्तों, for all my class update schedules and PDFs. Unacademy app पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरी सभी special classes and plus courses के लिए। एनरोल करने के लिए आपको सिर्फ मेरा कोड यूज करना है NDLIVE10। मैं आपको बता दूं स्पेशल क्लास के timings are 11 AM and 5 PM। इस समय पर ये क्लासेस होती हैं, तो आप जाकर इन पर एनरोल कर सकते हैं। These are free classes, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, ना केवल आपको मैसिव डिस्काउंट मिल रहा है आपके 18 महीने के सब्सक्रिप्शन पर जो आज से ही शुरू हो रहा है, बल्कि एक्सटेंशन भी मिल रहा है, यानी कि आपका मेंस भी कवर हो जाएगा, केवल प्रीलिम्स तक कवर नहीं होगा। 18 महीने के साथ 3 महीने का एक्सटेंशन भी आपको आपके सभी सब्सक्रिप्शन में मिल रहा है, अगर आप 18 महीने का सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं प्लस आइकॉनिक जीएस या कॉम्बो के, ठीक है। अब इसमें अगर आप कोड यूज करते हैं NDLIVE10, जो कि मेरा कोड है, तो आपको 10% का एडिशनल डिस्काउंट भी यहाँ मिल जाएगा दोस्तों। Now why do you use my code, क्यों यूज़ करो आप मेरा कोड? क्योंकि अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हो तो मैं आपको सपोर्ट करती हूँ, गाइड करती हूँ आपकी प्रिपरेशन में। ऑफर केवल 23 दिसंबर तक वैलिड है। टॉप एजुकेटर्स के साथ आप सी एस प्रिपेयर कर सकते हैं स्पेशल प्राइस पर। इसमें भी अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं NDLIVE10 तो आप 10% डिस्काउंट अवेल कर सकते हैं। बैचेस 12 तारीख से शुरू हो चुके हैं। चलिए इसकी कंस्ट्रक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। सो, जो नील है mormugao की, विच इज यार्ड 1270, नील क्या होती है ना, बेस होता है एक तरह से, ये वाला हिस्सा, this is called the keel of a ship. ये ले डाउन की गई थी जून 2015 में और शिप को लॉन्च किया गया था इन सितंबर 2016, उस समय के हमारे defence minister late Manohar Parrikar ji के द्वारा, ठीक है ना। विशाखापट्टनम क्लास, अभी जो पूरी 15B जो सीरीज है, this is called Visakhapatnam class also, और उसका कोड नेम है 15B। इसमें लार्जली मेंटेन हल फॉर्म है। हल फॉर्म क्या है मैं आगे दिखाऊंगी आपको। प्रोपल्शन मशीनरी है, बहुत सारे प्लेटफॉर्म इक्विपमेंट्स हैं, ठीक है, और मेजर वेपन्स हैं, जो भी मेजर वेपन्स हो सकते हैं वो हैं। सेंसर्स भी हैं जो कि काफ़ी बेहतर है, एडवांस हैं फ्रॉम द कोलकाता क्लास, ताकि बेनिफिट किया जा सके फ्रॉम द सीरीज प्रोडक्शन, ठीक है।
लेकिन इसमें इतनी, इसके साथ साथ इसमें एक एडवांस स्टेल्थ फीचर भी है और एक हाई डिग्री ऑफ ऑटोमेशन भी है। जैसे कलकत्ता क्लास में सब चीज़ें थी, उससे आगे दो कदम आगे चल के बढ़ के इसमें स्टेल्थ फीचर भी है और हाई डिग्री ऑफ ऑटोमेशन भी है। Now hull design, hull design is this kind of a design जो क्रिएट हुआ है ना, ये वाला डिजाइन जो है इस तरह का इसका डिजाइनिंग है। और रेडार ट्रांसपेरेंट डेक है, डेक फिटिंग्स हैं जो कि ये वेसल को काफ़ी मुश्किल बना देती हैं टू डिटेक्ट, मतलब ये दुश्मन के रेडार में नहीं आएगा, मुश्किल हो जाएगा डिटेक्ट करना इसको। नाउ वाई ट्वेल्व सेवन जीरो फाइव जिसको अभी mormugao कहा जा रहा है, इसने बेसिन ट्रायल्स खत्म किए थे 15 दिसंबर 2021 में और अपना पहला सी सॉर्टी किया था 19 दिसंबर 2021 में। Goa के 60 साल पूरे होने पर लिबरेशन के फ्रॉम दी पोर्चुगीज रूल, तो पिछले साल ऐसा किया गया था, सेलिब्रेट किया गया था Goa के सेलिब्रेशन के समय पर। Ship लगभग 75% इंडिजीनियस कंटेंट है, तो इंडिजीनियसली डेवलप्ड भी है ये। स्पेसिफिकेशन और वेपनरी की बात करें तो mormugao और बाकी जो तीन शिप्स हैं इस क्लास में एक सौ तिरसठ मीटर लॉन्ग है और सत्रह पॉइंट चार मीटर वाइड है और डिस्प्लेसमेंट है इनका तिहत्तर सौ टन। ठीक है, अगर इसको कंपेयर करें recently commission first indigenous aircraft carrier INS Vikrant से, तो it is 262 metres in length, 62 metres in width wide and displaces around 43,000 tons when fully loaded. तो इससे काफ़ी मैं कहूँगी कि ये कॉम्पैक्ट है। ठीक है, INS Mormugao and other ships of this class, Visakhapatnam class, are operated by a crew of 350, 350 members हैं इसके क्रू मेंबर्स, जिसमें 50 ऑफिसर्स हैं और 250 सेलर्स भी होंगे। अकोमोडेशन के जो वर्किंग एरियाज हैं वो काफ़ी बेहतर बना दिए गए हैं, मतलब बहुत ही बढ़िया फैसिलिटीज़ यहाँ पर दी जा रही हैं और सारी जो हैबिटेबिलिटी बहुत अच्छी है अगर कंपेयर करें इससे पहले वाली क्लासेस को तो, तो काफ़ी बेहतर फैसिलिटीज़ यहाँ पर ना केवल uh, इसकी वेपनरी में एडवांस किया गया है साइज कॉम्पैक्ट करने के बावजूद, बल्कि जो क्रू है उसके लिए भी सुविधाओं का पूरा ध्यान रखा गया। नाउ विशाखापट्टनम क्लास जो डिस्ट्रॉयर्स हैं जिसकी हम बात करें अभी, they have multiple fire zones, multiple fire zones हैं, बैटल डैमेज कंट्रोल सिस्टम्स हैं, डिस्ट्रीब्यूशनल पावर सिस्टम्स हैं जो कि इंप्रूव करते हैं सर्वाइवेबिलिटी, कि वो काफ़ी ज़्यादा सर्वाइव कर सके, और reliability in extreme operational and conflict scenarios, मतलब एक्सट्रीम ऑपरेशंस में भी और कॉन्फ्लिक्ट्स में भी ये सर्वाइव कर जाए, इस तरह की इसमें क्षमताएं हैं। इनमें टोटल एटमॉस्फेरिक कंट्रोल सिस्टम है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जो कि एक तरह से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है क्रू को from chemical, biological and nuclear threats.
Total atmospheric control system है इसमें, साथ साथ इसमें state of art combat management system भी लगा हुआ है, किसी भी, अ, इस तरह के कॉम्बैट सिचुएशन में मैनेज कर सके उसको, जो कि इवैल्यूएट कर सकता है थ्रेट्स को using analytical tools and create a tactical picture, जो कि बता देगी एग्जैक्टली कि कौन-कौन से रिसोर्सेज अवेलेबल हैं ऑन बोर्ड, जिससे वो इस कॉम्बैट में अपने आप को बचा सकते हैं या डिफेंस कर सकते हैं। ठीक है, warship has a secure network for data from its sensors and weapon system. ठीक, इसके अलावा ship का जो फायर पावर है वो उसमें vertically launch Barak 8 which is a surface to air missile, और साथ में ब्रह्मोस भी है surface to surface cruise missile long range engagement के लिए of shore and sea based targets. तो ये इसमें वेपनरी भी है, मतलब ये सब इसमें यूज किया गया, ये सब भी इसमें अवेलेबल होगा। फॉरवर्ड ब्लॉक वो जो है डेक का वो 127 मिलीमीटर का है एम एम, जिसमें sorry it has sorry not millimetre, it has 127 M M main gun और चार ए के six thirty, thirty M M guns हैं। ठीक है, for close point defence capability. तो इतनी सारी यहाँ पर वेपनरी दी गई है। नाउ जो destroyer है इसको आर्म किया जाएगा with indigenously developed 533 M M torpedo launchers, torpedo launchers भी होंगे और R B U 600 anti submarine rocket launchers भी इसमें होंगे। ये ऑपरेट कर सकेगा दो मल्टी रोल हेलीकॉप्टर्स को, सी किंग एच ए एल ध्रुव, ठीक है, इनको भी कर सकेगा ये ऑपरेट। और ship में रेललेस हेलीकॉप्टर ट्रांसवर्सिंग भी है और एक हैंगर फैसिलिटी भी दी गई है। तो ये काफ़ी ज़्यादा एक तरह से कह सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा पावरफुल या जो नौसेना है उसकी शक्ति को कई गुना बढ़ा देगा, क्योंकि इसमें इतना कुछ दिया जा रहा है विद द साइज और स्टेल्थ फैसिलिटी जो है इसकी, इसकी वजह से। साथ में इसमें combine, uh, combined gas and gas configuration है जो इंटीग्रेट करती है, which integrates 4 gas turbines, 4 gas turbines को इंटीग्रेट करती है। प्रोपल्शन सिस्टम जो है वो ship को मैक्सिमम स्पीड 30 नॉट्स यानी 55 किलोमीटर पर आवर की स्पीड तक पहुंचा देता है और इसकी जो रेंज है वो 4000 नॉटिकल माइल्स यानी 7400 किलोमीटर की भी कर सकता है। ठीक है, इसकी जो रेंज है इतनी है। इसके अलावा अगर स्ट्रैटेजिक सिग्निफिकेंस की बात करें कि इसकी मतलब क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, क्यों इसके बारे में इतना पढ़ रहे हैं, तो देखिए टेक्निकली जो भी destroyers होते हैं इस कैटेगरी में, कैटेगरी ऑफ वॉरशिप्स में, उनकी हाई स्पीड होती है, ठीक, मैन्यूवरेबिलिटी होती है, मतलब उनको मूव किया जा सकता है, लॉन्गर एंड्योरेंस होती है, to be a part of the escort of larger vessels in fleet, ताकि वो एस्कॉर्ट कर सके लार्जर वेसल्स को फ्लीट्स में, ठीक, और a carrier battle group also known as carrier strike group इसमें जा सकें। लेकिन जो मॉडर्न destroyers हैं, जैसे कि जिसकी हम बात कर रहे हैं आर 15B जो है प्रोजेक्ट, उसमें या विशाखापट्टनम जो क्लास है उसमें अब जो destroyers हैं वो स्विफ्ट है, स्लीक है और डिफिकल्ट टू डिटेक्ट है।
आसानी से उनको नहीं पकड़ा जाएगा, वो रेंज में नहीं आएंगे, डिटेक्ट नहीं हो सकते। और साथ साथ ये प्राइमरली प्रोटेक्ट करते हैं फ्लीट्स को और कैरियर बैटल ग्रुप्स को किसी भी short range surface, air and sub surface attacks. तो मल्टी फेसेट हो गई और मल्टीपल तरीके से प्रोटेक्ट कर रहे हैं कैरियर बैटल ग्रुप्स को भी। शॉर्ट रेंज सरफेस कोई अटैक हो रहा है या एयर से अटैक हो रहा है या फिर सब सरफेस अटैक हो रहा है, सब जगह से प्रोटेक्ट कर सकते हैं। Guided missile destroyers are capable of anti aircraft and anti submarine warfare apart from anti surface operations. मतलब जो इस तरह की गाइडेड missile destroyers होते हैं ना, इनमें एंटी एयरक्राफ्ट भी होते हैं और एंटी सबमरीन वॉरफेयर्स भी होते हैं। मतलब हवा से भी बचाएंगे और सबमरीन वॉरफेयर से भी प्रोटेक्ट कर सकते हैं। एंटी सरफेस ऑपरेशन तो इसमें होते ही हैं। Now according to the officials, Visakhapatnam class जिसकी हम बात करें is one of the most advance ships in the Indian Navy. ये इस समय की सबसे एडवांस शिप्स में है। ये पूरी सीरीज जो है चार जो ship commission की जाएंगी, जिसमें दो कमीशन हो गई हैं, ठीक है, which can operate as an independent offense platform even without being a part of a large formation. मतलब ये अकेला भी दुश्मन के छक्के छुड़ाने में सक्षम हो सकता है। ये इतनी ज़्यादा एडवांस है and we have seen it, ठीक है। जिस तरह की मॉडर्न सेंसर्स हैं, कम्युनिकेशन फैसिलिटीज़ हैं, Visakhapatnam class is a key asset in the modern network centric warfare. ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक एसेट की तरह है हमारे नेटवर्क सेंट्रिक वॉरफेयर के समय में जो आजकल चलता है। सो आई होप आपको ये समझ में आया और आपको पता लगा हो कि कितनी बड़ी शक्ति या ताकत मिली है नौसेना को इस वॉरफेयर destroyer के नाम पर। चलिए, अगर आप जुड़ना चाहते हैं Unacademy से दोस्तों, तो आरंभ शुरू हो रहा है बाइलिंगुअल बैच 22 तारीख से। आपको सिर्फ मेरा कोड यूज़ करना है और एनरोल कर लेना है, जहां पर आपको टॉप एजुकेटर्स पढ़ाने वाले Unacademy के प्रीलिम्स और मेन Test Series होंगी। सब्सक्रिप्शन पर काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट आपको मिल रहा है। बैच 22 तारीख से शुरू हो रहे हैं, अभी जाकर एनरोल कर लीजिए। Last mile which is UPSC free interview guidance program, इसमें भी आप जाके एनरोल कर सकते हैं अपनी प्रिपरेशन को, इंटरव्यू को और ज़्यादा बेहतर करने के लिए। So that is it from my side. I hope you like the session. Don't forget to like, share and subscribe to the channel and also hit the bell icon so that you get notifications about our latest updates. Thank you so much. God bless. Take care.